हरे कृष्णा, नमस्कार, स्वागत है आपका SSG GURUKUL के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, UP Police Radio Operator की एग्जाम डेट आ चुकी है। लास्ट जनवरी में, लास्ट वीक में आपका एग्जाम होना सुनिश्चित हो गया है। दोस्तों, अगर हम बात करें एग्जाम के स्ट्रेटजी के बारे में, अगर हम बात करें एग्जाम के पैटर्न के बारे में, तो आज सारी बातें हम यहां पर करने वाले हैं। दोस्तों, बहुत लोगों ने बहुत जोश के साथ में अपनी तैयारी स्टार्ट कर दी होगी। जी बिल्कुल, अपने जोश को ऐसे ही बरकरार रखना है और अपनी तैयारी को करते रहना है। बस आपको कुछ रणनीति, कुछ बातें ध्यान में रखते हुए अपनी तैयारी करनी है। कौन कौन सी वो बातें हैं, आइए देख लेते हैं। दोस्तों, अगर हम कहें कि हमारा जो कंपटीशन है, कंपटीशन जो है उसका लेवल क्या रहेगा, सबसे पहली बात जो हम कह रहे होंगे कि हमारे कंपटीशन का लेवल क्या रहेगा और सिलेक्शन को कैसे सुनिश्चित करें, स्पीड टेस्ट में मार्क्स कैसे बढ़ाएं, Syllabus कहां से कंप्लीट करें और साइंस में फिजिक्स कहां से पढ़ें। दोस्तों, ये जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो आप लोगों के अंदर डाउट रहते हैं, बहुत सारे एस्पिरेंट्स ऐसे हैं, बहुत सारे भाई हमारे ऐसे हैं जिनके अंदर ऐसे डाउट्स रहते हैं, उन्हीं की आज हम लोग बात करेंगे। आइए हम लोग बात करते हैं सीधे। हम कह रहे हैं कि Head Operator की जो वैकेंसी है वो आपकी कितनी निकल कर आई है, तो आप कहेंगे 936 पदों पर इसका सिलेक्शन होगा और इसमें 1374 पद Assistant Operator के होंगे। सारे लोग इस चीज से वाकिफ हैं। वर्कशॉप ऑपरेटर के 120 पद होंगे। सारे लोग इन सारी चीजों से वाकिफ हैं। अगर हम कहें कि कंपटीशन का लेवल क्या रहेगा, तो कंपटीशन का जो लेवल रहेगा, आ, देखो बहुत ज्यादा इजी लेवल तो नहीं रहने वाला है, तो हम यही कहेंगे कि कंपटीशन का जो लेवल रहेगा वो मॉडरेट रहेगा। यानी अगर हम बात कहें बहुत ज्यादा टफ तो नहीं रहेगा और ना ज्यादा बहुत ज्यादा मीडियम रहेगा। कंपटीशन का जो लेवल रहेगा वो मॉडरेट टू क्या रहेगा, टफ रहेगा। इतनी बात आपको समझ में आई? आप कहेंगे बिल्कुल सही। सिलेक्शन कैसे सुनिश्चित करें? दोस्तों, सबसे जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो कैसे सिलेक्शन को अपने सुनिश्चित करना ये है, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बस अपने पन्नों को पलटते रहते हैं क्योंकि एग्जाम डेट आ चुकी है। भाई अब आपके पास टाइम बहुत लिमिटेड है, 40 दिन का टाइम है, तो आप करोगे क्या? आप बिल्कुल हौच पौच हो जाओगे अंदर से, बिल्कुल आप अंदर से उलझ जाओगे। तो क्या-क्या पन्ने पलटना है, क्या-क्या पढ़ना है और क्या-क्या नहीं पढ़ना है, तो कैसे अपने सिलेक्शन को सुनिश्चित करना है कि हमारा जो सिलेक्शन है हमसे दूर ना भागे, हमारे कदम जो 40 कदम है ना आपके, बस इन 40 कदमों में आपके पास चलकर आ जाए। दोस्तों, अगर हम बात करेंगे एग्जाम के पैटर्न की, तो एग्जाम के पैटर्न की हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले हम Syllabus की बात करेंगे। Syllabus में आप जानते हो हिंदी आपकी आनी है और हिंदी में आपके जो अंक आने हैं वो 100 नंबर की आपकी हिंदी होगी। इतनी बात आपको समझ में आ रही है। जीके और जीएस आपका कितना होगा, ये भी आपके 100 नंबर का होगा।
मैथ्स भी आपके 100 नंबर की होगी और रीजनिंग भी दोस्तों आपके 100 नंबर की होगी। अब दोस्तों आप यहां पर Syllabus में देखकर आपको गलती क्या करोगे दोस्तों, अगर हम बात करें मैथ्स की तो बहुत सारे लोग ऐसे हैं, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अभी से बिल्कुल डट गए होंगे और मैथ्स को बहुत अच्छे से पढ़ने लगे होंगे। हाँ, बहुत अच्छे से पढ़ना है। देखो मैं मैथ्स का टीचर हूं तो आप ये तो भाई नहीं कह सकते हैं, है ना, कि हम मैथ्स को ही सर्वोपरि मान लें, सब कुछ मान लें, तो हम ऐसा बिल्कुल नहीं करेंगे। हमें आपके सिलेक्शन से मतलब है, जो चीजें सही हैं, उचित हैं, वो चीजें हम आपसे डिस्कस करेंगे। आपको मैथ्स बहुत ज्यादा नहीं पढ़नी है दोस्तों, बहुत ज्यादा नहीं पढ़नी। कैसे पढ़ना है, कितना पढ़ना है, सारी चीजें बताएंगे और क्यों नहीं पढ़नी ये आपको देखना है। अगर हम यूपी पुलिस जितने भी आपके एग्जाम कंडक्ट कराता है, यूपीपी ले लो, यूपीपी कांस्टेबल ले लो, एसआई ले लो, जितने भी आपके कंडक्ट कराता है उसमें आप जानते हो कि भाई अगर यूपीपी की बात करें, कांस्टेबल की बात करें, उसमें 38 आपके 38 क्वेश्चन होते हैं। आप कहेंगे बिल्कुल सही। और इन 38 क्वेश्चनों में आपके जो मैथ्स के क्वेश्चन होते हैं, जो संख्यात्मक योग्यता होती है ना, क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड, उसके 38 क्वेश्चन आते हैं। और इन 38 क्वेश्चनों में आप जानते हो उन्नीस, 18 या 19 क्वेश्चन ही आपके क्या होते हैं, मैथ के होते हैं। बाकी सारे क्वेश्चन आपके क्या होते हैं, बाकी आपके बच्चे कितने, 18 या 19 क्वेश्चन वो आपके रीजनिंग के होते हैं। क्या ये बात आपको पता है? अगर आपको ये बात नहीं पता है तो आप अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को उठाओ और वहां से देखो कि क्या भाई यही रेशियो है कि वहां पर लिखा क्या होगा, संख्यात्मक योग्यता लिखी होती है, संख्यात्मक योग्यता लिखी होती है, लेकिन आपसे क्वेश्चन जो पूछता है वो काहे के पूछता है, रीजनिंग के पूछता है। इसलिए आपको सबसे ज्यादा जो फोकस करना है वो यहां पर फोकस करना है। अगर हम कहें यहां पर, यहां पर 100 मार्क्स की आपकी मैथ्स आनी है, यानी 50 क्वेश्चन आपके काहे के आने हैं, 50 क्वेश्चन आपके किसके होंगे, तो आप कहोगे 50 क्वेश्चन मैथ के होंगे, 50 हिंदी जीके और रीजनिंग के भी 50 क्वेश्चन यहां पर हो रहे होंगे। तो 50 क्वेश्चनों में हम अगर बात करेंगे, 50 क्वेश्चनों में भाई 50% ही, यानी 24 से 25 क्वेश्चन ही आपके यहां मैथ को देखने को मिलेंगे और बाकी जो आपके जो क्वेश्चन है वो रीजनिंग से ही पूछे जाएंगे। और जो रिमेनिंग क्वेश्चन है आपके दोस्तों वो आपके काहे से पूछे जाएंगे, रीजनिंग से पूछे जाएंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है दोस्तों। लास्ट तक वीडियो को जरूर देखना, क्योंकि हम सारी रणनीति, सारी चीजें, वो चीजें जो आप लैग कर जाते हो और अपने सिलेक्शन से दूर हो जाते हो, वो सारी बातें यहां पर करेंगे। दोस्तों आपको वीडियो बहुत गौर, गौर से लास्ट तक देखना है, जरूर साथ में बनाए रखना है। दोस्तों अगर हम बात करें हिंदी की, और हिंदी की अगर हम बात करें तो हिंदी में आप जानते हो कितने नंबर आपके आने हैं, तो हिंदी 100 नंबर की यानी 50 क्वेश्चन। भाई यहां पर अपने नंबर 90 से ऊपर आप नंबर लेकर चलें। आप अपनी तैयारी को ऐसे करेंगे कि यहां पर आपके जो नंबर आएंगे वो 90 से ज्यादा आने चाहिए। इस लेवल की तैयारी आपको करनी है, इस लेवल की तैयारी आपको करनी है दोस्तों। फॉर्म आपका 2 साल पहले पड़ा था, 2 साल आपने इस चीज का इंतजार किया, इस एग्जाम का इंतजार किया। Syllabus आपका कंप्लीट होना ही होना चाहिए, अगर नहीं है तो उसके लिए भी हम, हमारे पास सॉल्यूशन हम बताएंगे। अगर जीके और जीएस की बात करें तो जीके और जीएस की हम अभी बात करेंगे, पहले हम रीजनिंग की बात कर लेते हैं। रीजनिंग में 100 नंबर आने हैं और 50 क्वेश्चन आने हैं। तो आप देख पा रहे हो कि रीजनिंग के 50 यहां से हो गए और लगभग 20 यहां से हो गए, तो 50 और 20 कितने हो गए, 70 हो गए। 70 दूना कितना हो गया, 140। यानी रीजनिंग के जो रीजनिंग रीजनिंग आनी है वो 140 नंबर की दोस्तों आनी है। तो हमको जो अब प्रैक्टिस करनी है वो रीजनिंग की करनी है, अच्छे से प्रैक्टिस करनी, ये नहीं कि सारा टाइम हम मैथ्स को ही लगाए दे रहे हैं। हाँ, लेकिन कैसे मैथ्स को कितना टाइम देना है, यह भी नहीं कि हम बिल्कुल उसको इग्नोर कर दें, बिल्कुल उसको माइनर समझ लें, ऐसा नहीं करना है। तो आपको क्या करना है, क्योंकि भाई मैथ्स ऐसी सब्जेक्ट ही है कि सारे लोगों को समझ में नहीं आती है और उसको समझने के लिए हम सारा फोकस यहां पर हो जाते हैं। लेकिन आपका जो मार्क्स बनने हैं, जो आपका मेन जो कोर निकल कर आना है वो इन तीन सब्जेक्ट से ही निकल कर आना है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। और आपका जो सिलेक्शन है, सिलेक्शन किस पे आधारित होगा, मतलब ऐसी कौन सी सब्जेक्ट है जो आपके सिलेक्शन को सुनिश्चित करेगी। देखो जीके और जीएस की दोस्तों बात करेंगे तो यहां पर 100 नंबर 50 क्वेश्चन जीके और जीएस से आने हैं। अगर हम बात कर रहे होंगे दोस्तों, अगर हम बात करें यहां पर अगर लिख लें जीके और जीएस की बात करें, ठीक है, जीएस की बात करें तो यहां पर जो इनका रेशियो रहने वाला है, जो यहां पर इनका रेशियो रहने वाला है वो 60 is to forty का रेशियो रहने वाला है। 100 में से अगर आप देख पा रहे हो 100 में से 60 नंबर इसके आएंगे और 40 नंबर के क्वेश्चन यहां से आएंगे। देख पा रहे हो आपके कि 60 नंबर मतलब 30 क्वेश्चन इसके आएंगे और 20 क्वेश्चन इसके आएंगे। इस तरीके से आपका पोर्शन रहने वाला है, इस तरीके से आपका पोर्शन रहने वाला। जीके में अगर हम बात करेंगे तो जीके में आप जानते हो पुरस्कार हो गया भाई, वर्ल्ड कप हो गया, अभी अभी रिसेंटली में हुआ है, वर्ल्ड कप से आपके क्वेश्चंस होंगे। और जितनी भी बुक्स होती हैं, ऑथर होते हैं, नेशनल इंटरनेशनल रिलेशन, यूपी की जीके, भाई शुभांशु सर आपके सबसे ज्यादा अच्छी जीएस पढ़ाते हैं, आप उनसे जानते ही हैं भाई, वो तो बताते ही रहते होंगे आप अगर उनके रेगुलर स्टूडेंट होंगे। और अगर क्या अगर आप वीडियो को देख रहे होंगे तो हम पक्का मान के चलते हैं कि आप बिल्कुल उन्हीं से जीके और जीएस पढ़ रहे होंगे। तो जीके और जीएस की बात अगर करें तो जीके और जीएस का जो रेशियो है वो 60 रेशियो कितना है, 40 का रेशियो है। जीएस मतलब जनरल साइंस, ये 40 नंबर की आनी है। अब समझना दोस्तों, आप समझना 100 नंबर का ये टोटल क्या हो जाएगा, पूर्णांक हो जाएगा। आपको किस पे ध्यान देना है, किस पे ध्यान देना, आपकी मैथ्स कितने नंबर की आनी है, 50 से 60 नंबर से ज्यादा की मैथ्स नहीं आनी है। 100 नंबर में, 100 नंबर में 50 से ज्यादा नंबर आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। और रीजनिंग के ही क्वेश्चन है, क्योंकि जितने भी प्रीवियस ईयर आपको पेपर उठा के देखोगे वहां से आपको निकल कर क्या आएगा, वहां से निकल कर आएगा कि मैथ्स जो आपकी है वो रीजनिंग के भी उसमें क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इतनी बात क्लियर हुई क्या? आपके Syllabus की बात क्लियर हुई? अब अगर हम बात करें एग्जाम के पैटर्न की, कि आपका एग्जाम का जो पैटर्न है वो क्या कहता है, तो एग्जाम के पैटर्न में सबसे पहले आपका ये रिटन एग्जाम हो जाना है। उसके बाद आपका होता है पीएमटी, मतलब फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट होगा। ठीक है, सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा, ठीक है, रिटन एग्जाम हो जाएगा दोस्तों। और उसके बाद अगर आप बात करोगे तो उसमें पीएमटी होगा, पीएमटी होगा, और उसके बाद में क्या होगा, पीईटी आपका होगा यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होगा, और उसके बाद में डॉक्यूमेंट डीवी, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, और उसके बाद में आपका मेडिकल एग्जाम होगा, और उसके बाद में दोस्तों आप लोग अपना सिलेक्शन पा जाएंगे, जिस चीज का आप अभी तक सपना देख रहे थे या जिस चीज के लिए अभी तक आप मेहनत कर रहे थे। दोस्तों समझना इस बात को, इस बात को समझना कि एग्जाम का पैटर्न जो प्रोसीजर रहेगा वो इस तरीके का कुछ रहेगा। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि ओवरऑल अगर हम लोग देख रहे होंगे तो 108, 160 या 200 नंबर, ठीक है, 160 क्वेश्चन या 200 क्वेश्चन आपके इस पेपर में आएंगे। अभी आयोग ने इस चीज को बिल्कुल क्लेरिफाई नहीं किया है कि 160 क्वेश्चंस आएंगे कि 200 क्वेश्चन आएंगे। इस चीज का क्लेरिफिकेशन है कि भाई आपके कितने नंबर हैं, 400 नंबर का पेपर होगा, 400 नंबर का आपका पेपर होना ही होना है, इस बात की क्लेरिफिकेशन वहां पर दे रखी है। दूसरी बात, अगर टाइम की बात करेंगे तो टाइम आपका ढाई घंटा है और नेगेटिव मार्किंग, बहुत लोग बहुत लोग कंफ्यूज हैं कि नेगेटिव मार्किंग होगी कि नहीं होगी, तो भाई नेगेटिव मार्किंग जो आपकी है वो नहीं होगी। बस आपको एक पॉइंट ध्यान रखना है जो सबसे स्पेशल पॉइंट है, वो है कि each subject 50 marks, each subject forty, 50 marks आपको लाने ही लाने हैं। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, आपको बहुत देखना है, बहुत ध्यान में रखना है, क्योंकि इस पॉइंट से आप देख सकते होंगे, इस पॉइंट से आप देख सकते हैं ईच सब्जेक्ट 50 मार्क्स लाने का मतलब क्या हुआ, यानी आप 50% नंबर सही करें, 50% क्वेश्चन सही करें, आपको करना ही करना है। जैसे अगर हम हिंदी की बात करें, हिंदी में आप 50 नंबर ले आएंगे, बहुत अच्छी बात है। मैथ्स में आप ले आए, रीजनिंग में ले आए, 50-50 आप नंबर ला सकते हैं। अगर 49.9 आपके नंबर हुए, कितने 49 पॉइंट अगर 9 नंबर हुए, तो आपके उस सेक्शन का कोई मतलब नहीं रह जाएगा, आपके पेपर का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। आप इस बात को ध्यान में रखते हुए चलिएगा। दोस्तों अगर जीके और जीएस की बात करें तो यहां पर जानते हैं कि भाई जीके और जीएस ही आपका मेन रोल प्ले करेगी। मान लो जीके आपकी 60 नंबर की है, जीएस आपकी 40 नंबर है, तो आपको यहां पर 30 नंबर इधर लाने ही लाने, भाई इधर कवर करोगे 30 और इधर कवर करोगे कितने 20, तब आपके कहीं जाकर 50 नंबर बनेंगे, तब आपके 50 नंबर बनेंगे। यानी सबसे ज्यादा जो रोल प्ले करेगा, भाई अभी तक आप सारी सब्जेक्ट पढ़ते हैं, सारे से फेमिलियर हैं, लेकिन जीके और जीएस को बहुत कम टाइम देते हैं या बहुत अच्छे से नहीं पढ़ते हैं। तो आपको बस यही देखना है कि जीके और जीएस जो है वो मेन सिलेक्शन का कोर है, यहीं से आपका सिलेक्शन बनेगा, क्योंकि हिंदी, मैथ्स और रीजनिंग सब बच्चों को आती है, सारे बच्चे कहीं ना कहीं पढ़ते हैं और सारे बच्चों का ये पोर्शन बहुत स्ट्रांग होता है। सिलेक्शन किस पे आधारित है? तो जीके और जीएस पे आधारित है। आपको यहां पर देखने को चलना है। अगर मान लो आपने जीके में 30 नंबर नहीं लाए, भाई इधर आप 29 लाए तो इधर आपको 21 लाना पड़ेगा, बस ये बस आप कर सकते हो। ये ऐसा नहीं कि 60 में इसमें 30 लाना है, ऐसा नहीं है भाई, 100 में आपको 50 मार्क्स लाने हैं। अगर 49.5 हुए, 49.5, 49.9 हुए मतलब 50 से अगर कम हुए तो आपका इन तीनों सब्जेक्ट का स्कोर करने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। ये सबसे बड़ी बात जो है वो दोस्तों ये है। दूसरी आपको सबसे इंपॉर्टेंट जो बात करनी है वो आपको याद रखना, जो आपका एग्जाम होना है वो सीबीटी मोड पे होगा, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, कंप्यूटर पे होगा। तो जितने भी हमारे जो भाई हैं जो Head Operator की तैयारी कर रहे हैं, उनको क्या करना है, उनको यूपी कांस्टेबल और यूपीपी यानी यूपीएसआई की जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर हैं उनको रिवाइज करना है, उनको एज अ मॉक लगाना है। बहुत सारी ऑनलाइन साइट्स हैं, बहुत सारे ऑनलाइन ऐप हैं, वहां से आप इस चीज को कर सकते हो। यहां से भी आप करना चाहो तो आप कर सकते हो। और अगर Assistant Operator की बात करें तो Assistant Operator में क्या है दोस्तों, यहां पर Assistant Operator वाले जो हमारे भाई हैं वो क्या कर सकते हैं, वो आराम से यूपी कांस्टेबल के जितने भी पेपर हैं उनको एक बार कर लें, उनको एक बार रिवाइज कर लें। दूसरी बात अगर हम बात करें, दूसरी बात अगर हम बात करें कि स्पीड टेस्ट में मार्क्स कैसे बढ़ाएं, तो स्पीड टेस्ट में मार्क्स बढ़ाने का मतलब दोस्तों क्या हुआ, स्पीड टेस्ट में मार्क्स कैसे बढ़ सकते हैं आपके, तो हम ये बता रहे हैं कि स्पीड टेस्ट में मार्क्स कैसे बढ़ते हैं। जैसे आपने स्पीड टेस्ट दिया, आपके 400 में से देखो 300 प्लस तो मार्क्स आने ही आने चाहिए। अगर आपके किसी पोर्शन में, तो आप वो पोर्शन देखो, क्योंकि स्पीड टेस्ट का सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज होती है दोस्तों वो होती है स्पीड टेस्ट में। अगर हम स्पीड टेस्ट की बात करेंगे दोस्तों तो उसमें सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज होती है वो क्या होती है, आइए देखते हैं। चलो यहां पर कह रहे हैं स्पीड टेस्ट है ना, तो स्पीड टेस्ट में सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, ठीक है, समझना, देखो साथ बनाए रखना है, एंडिंग तक आपको चीजें समझ में आ जाएंगी। स्पीड टेस्ट में सबसे ज्यादा जो आपका सबसे ज्यादा जो पोर्शन होता है वो आपका होता है स्पीड टेस्ट का एनालिसिस करना। एनालिसिस करेंगे तो आप जानेंगे कि कौन आपके वीक पार्ट हैं, कौन आपके कमजोर पार्ट हैं और कौन आपके स्ट्रांग पार्ट हैं। जो आपके स्ट्रांग पार्ट हैं वो तो आपके हैं ही हैं, वो तो आपके हैं ही हैं, लेकिन आपको वीक पार्ट पे क्या करना है, मेहनत करनी है। क्या करनी है दोस्तों, मेहनत करनी है। जैसे आपने मैथ्स उठाई, मैथ्स का अगर हम लें तो मैथ्स का क्वेश्चन आपने जैसे टाइम एंड वर्क उठाया, या आप मान लो पाइप एंड सिस्टम का कोई क्वेश्चन नहीं लगा पा रहे हैं, तो आपको क्या करना है, तो आपको दोस्तों क्या करना है, उस पार्ट को पढ़ना है, उस पार्ट को पढ़ना है, उस, उस पूरे टॉपिक को पढ़ना है, एक बार पूरा गो थ्रू होना है और उसके कम से कम 50 क्वेश्चन लगा लेने हैं और आपका यहां से ये भी जो पार्ट जो था वो आपका इंप्रूव हो जाएगा और यहां पे आपकी मेहनत सफल हो जाएगी। बात समझ में आ रही? तो स्पीड टेस्ट का सबसे जो अच्छा है भाई, सबसे अच्छा जो है रेगुलर तरीका है मार्क्स बढ़ाने का, वो यही है कि भाई उसका स्पीड टेस्ट दें और उसका एनालिसिस बहुत अच्छे से करें। दूसरी बात, स्पीड टेस्ट रेगुलर दें, कम से कम आपको 2 स्पीड टेस्ट रोज देने हैं और उसकी तैयारी करनी है, एनालिसिस करना है। सी और दूसरी बात, Syllabus कहां से पढ़ें भाई, Syllabus अगर आपको कंप्लीट करना है तो आपको मानकर क्या चलना है, आपको दोस्तों मानकर यह चलना है कि Syllabus अभी आपका इतने दिनों बाद अगर एग्जाम हो रहा है तो Syllabus आपका कंप्लीट है, कहीं ना कहीं से आपने पढ़ रखा होगा। अगर दोस्तों फिर भी आपने नहीं पढ़ रखा है तो एक बार Syllabus देखें, हमारे ही चैनल पे आप देख सकते हैं कि Syllabus पूरा का पूरा अपलोड है। आप Syllabus देख सकते हैं कि क्या-क्या, क्या-क्या उसमें आता है। और फिर टॉपिक वाइज जो मैराथन क्लासेस होती हैं, देखो अब अपनी नींद और चैन बिल्कुल खो दो और चीजों को, और चीजों को जितने भी टॉपिक आपके कमजोर हैं, जो Syllabus में अभी तक आपने ऐसा नहीं पढ़ रखे हैं, उनको पढ़ना स्टार्ट करो, उनको पढ़ना स्टार्ट करो। अभी आपके 40 दिन हैं, 40 दिनों में आपको उन टॉपिक्स को पढ़ना है, उन टॉपिक्स को पढ़ना है जो आपने नहीं पढ़े हैं। फिर समझना, 40 दिनों में आपको उन टॉपिक्स को पढ़ने हैं जो आपने नहीं पढ़े हैं, ठीक है। इन 40 दिनों की स्ट्रेटजी की अगर हम लोग बात करेंगे, ठीक है, स्ट्रेटजी की अगर हम लोग बात करेंगे तो उन टॉपिक को 20 दिनों में उन टॉपिक को पढ़ने हैं। 20 दिनों में आपको सिर्फ न्यू टॉपिक्स पढ़ने हैं जो आपको नहीं आते हैं, ठीक है, उन टॉपिक्स को पढ़ने जो आपको नहीं आते हैं, जो आपको नहीं आते हैं, ठीक है। उसके अलावा अगर हम बात करें, अगर हम बात करें जो आपको नहीं आते हैं, और उसके अलावा जो आपके 20 दिन हैं, जो आपके 20 दिन हैं उसमें आपको सिर्फ रिवाइज करना है, सिर्फ आपके जो नोट्स हैं उनको पलटना है, ठीक है, आपके जो नोट्स हैं उनको पलटना है और उनको ही रिवाइज करना है। इन 20 दिनों में कुछ भी नया नहीं पढ़ना है, आपको बस क्या करना है, आपको चीजें रिवाइज करनी है। बात समझ में आ रही है? और अगर दूसरे पॉइंट की हम लोग बात करें, साइंस में फिजिक्स कहां से पढ़े, तो भाई आप जानते हैं SSG GURUKUL, आप ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे जाएंगे जहां से आप ये वीडियो देख रहे हैं, वहां पे शुभांशु सर रोज डेली क्लास जो हम लोगों का 40 दिन का क्रैश कोर्स चल रहा है, वहां पर आप साइंस पढ़ सकते हैं। वहां से आप बहुत हद तक आप क्वेश्चन की मैराथन देख सकते हैं और चीजों को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। और मैथ्स में अगर हम बात करें तो मैथ्स की जैसे अभी मेरी कल परसेंटेज की क्लास हुई, मैराथन क्लास हुई, बहुत बहुत प्यार के लिए बहुत बहुत आप लोगों की शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन आपको, आपको रोज वीडियो से जुड़ना है और अगर 2 घंटे की कोई मैराथन चल रही, किसी टॉपिक का मैराथन चल रहा है, उसमें जो आपके क्वेश्चंस आए उनके साथ आपको जरूर जुड़ना है और बस उतना करना है, बाकी आपको एसटी देनी है। और इन 20 दिनों में आपको देखने कौन-कौन टॉपिक आपके नहीं पढ़े हैं उनको आपको पढ़ना है और फिर आपको रिवाइज करना है उन 20 दिनों में, आगे के 20 दिनों में। बस आपका जो इतना प्रोसीजर था वो ओवरऑल इतना प्रोसीजर था जो आपको करना था, ठीक है। तो दोस्तों अगर आपको इंफॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा अपने भाई के लिए, और, और साथ ही साथ में अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। आज की सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, शुभकामनाएं, thank you.